उस्त्रा सलातीन उन्नीस्वा बाब जब हिस्किया बादशा ने ये सुना, तो अपने कपड़े फाड़े और टाट ओड़ कर खुदावन के घर में गया, और उसने घर के दीवान अलेकेम और शिबना मुण्शी और काहिनों के बज़र्गों को टाट उड़ाकर अमोस के बेटे यसाया नभी के पास भेजा, और उन्होंने उस से कहा, हिस्किया यू कहता है कि आज का दिन दुख और मुलामत और तोहीन का दिन है, क्यूंके बच्चे पैदा होने पर हैं, लेकिन विलादत की ताकत नहीं, शायद खुदावन तेरा खुदा, रबशाकी की सब बातें सुनें, जिसको उसके आका शाह असोर ने भेजा है कि जिन्दा खुदा की तोहीन करें, और जो बातें खुदावन तेरे खुदाने सुनी हैं, उन पर वो मलामत करेगा, पस्तूस बकिया के लिए, जो मौजूद है दूआ कर, पस हिसकिया बादशा के मुलाजम यसाया के पास आए, यसाया ने उन से कहा, कि तुम अपने आका से यूं कहना के खुदावन यूं फरमाता है, कि तुम उन बातों से जो तुने सुनी हैं, जिन से शाह सोर के मुलाजमों ने, मेरी तक्फीर की है, ना डर, दे वो एक अफवा सुनकर, अपने मुल्क को लोट जाएगा, और मैं उसे उसी के मुल्क में तलवार से मरवा डालूंगा, सो रबशा की लोट गया, और उसने शाह असोर को लिबना से लड़ते पाया, क्यूंकि उसने सुना था, कि वो लेकस से चला गया है, और जब उसने कू तो उसने फिर हिस्किया के पास एलची रवाना किये, और कहा, कि शाह यहूदा हिस्किया से यूं कहना, कि तेरा खुदा जिस पर तेरा भरोसा है, तुझे ये कहकर फरेब ना दे, कि यरुशलिम शाह असोर के कव्जा में नहीं किया जाएगा, देख, तुने सुना है कि असोर के बादशाहों ने, तमाम मुलक को बिलकुल गारत करके उनका क्या हाल बनाया है, सो क्या तू बचा रहेगा, क्या उन कौमों के देवताओं ने, उनको यनी जोजान और हारान और रस्फ और बनी अदन, जो तिलसार में थे, जिनको हमारे ब हमात का बादशा और इर्फाद का बादशा और शेहर सिफ रौाइम और हिना और एवा का बादशा कहां हैं, हिस्किया ने एलचियों के हाथ से नामा लिया, और उसे पढ़ा, और हिस्किया ने खुदावन के घर में जाकर, उसे खुदावन के हजूर पहला दिया, और हिस् इस्राइल के खुदा करोबियों के उपर बैठने वाले तु ही अकेला जमीन की सब सल्तनतों का खुदा है। तु ही ने आस्मान और जमीन को पैदा किया। ए खुदावंद कान लगा और सुन। ए खुदावंद अपनी आँखें खोल और देख। और सख्रेब की बातों को जिन से जिन्दा खुदा की तोहीन करने के लिए उसने इस आदमी को भेजा है सुन ले। ए खुदावंद आसोर के बादशाहों ने दरहकीकत कौमों को उनके मुलकों समेथ तबा किया और उनके देवताओं को आग में डाला क्यूंके वो खुदा ना थे बलके आदमियों की दस्तकारी यनी लकड़ी और पत्थर थे इसलिए उन्होंने उनको नाबूद किया है। तो अब ए खुदावंद हमारे खुदा मैं तेरी मिन्नत करता हूँ के तू हमको उसके हाथ से बचा ले ताके जमीन की सब सल्तनतें जान लें के तू ही अकेला खुदावंद खुदा है। तब यसाया बिन आमोस ने हिस्किया को कहला भेजा के खुदावंद इसराईल का ख मैंने तेरी सुन ली। इसलिए खुदावंद ने उसके हाथ में यू फरमाया है के कमवारी दुखतर सेहून ने तुझको हकीर जाना और तेरा मुजाहका उडाया है। यरुशलम की बेटी ने तुझको हकीर जाना यरुशलम की बेटी ने तुझको हकीर जाना यरुशलम क और अपनी आँखें उपर उठाईं, इस्राइल के कद्दूस के खिलाफ, तुने अपने कासिदों के जरीया से खुदावन की तोहीन की और कहा, कि मैं बहुत से रथों को साथ लेकर पहाडों की चोटियों पर, बलके लुबनान के वस्ती हिस्तों तक चाड़ाया हूं, और मैं उसके उँचे उँचे दियोदारों और अच्छे से अच्छे सनोबर के दरखतों को काट डालूंगा, और मैं उसके दूर से दूर मुकाम में, जहां उसकी जर्खेज जमीन का जंगल है, घुसा चला जाउंगा, मैंने जगहा जगहा का पानी खोद खोद कर पिया है, और मैं अपने पाउं के तलवे से मिसर की सब नदियां सुखा डालूंगा, क्या तूने नहीं सुना के मुझे ये किये हुए मुद्द हुई, और मैंने अपने कदीम अयाम में ठहरा दिया था, अब मैंने उसी को पूरा किया है, के तू फसीलदार शेहरों को उजार कर खंडर बना देने के लिए बर्पा हो, इसी सबब से उनके बाशिंदे कमजोर हुए और वो घबरा गए और शर्मिंदा हुए, वो मैदान की घास और हरी पौद और च्छतों पर की घास और उस अनाच की मानिंद हो गए, जो भढ़ने से पेशतर सूख जाए, लेकिन मैं तेरी नशिस्त और आमदोरफ्ट और तेरा मुझ पर जुनजलाना जानता हूँ, तेरे मुझ पर जुनजलाने के सबब से, और इसलिए कि तेरा घुमंड मेरे कानों तक पहुंचा है, मैं अपनी नकेल तेरी नाक में और अपनी लगाम तेरे मुझ में डालूंगा, और तू जिस राह से आया है, मैं तुझे उसी राह से वापस लोटा दूंगा, और तेरे लिए ये निशान होगा, कि तुम इस साल वो चीजें जो अजखुद उगती हैं, और दूसरे साल वो चीजें जो उन से पैदा हों, खाओगे, और तीसरे साल तुम बोना और काटना और ताकिस्तान लगा कर उनका फल खाना, और वो बकिया जो यहूदा के घराने से बच रहा है, फिर नीचे की जड़ पकड़ेगा, और उपर की तरफ फल लाएगा, क्यूंकि एक बकिया यरुश्लम से और वो जो बच रहे हैं, कोहे हैसून से निकलेंगे, खुदावन की गयूरी ये कर दिखाएगी, सो खुदावन शाह अस्तोर के हक में यूं फरमाता है, कि वो इस शहर में आने, या यहां तीर चलाने ना पाएगा, वो ना तो सिपर लेकर उसके सामने आने, और ना उसके मुकाबल दमदमा बांधने पाएगा, बलकि खुदावन फरमाता है, कि जिस रह से वो आया, उसी से लोट जाएगा, और इस शहर में आने ना पाएगा, क्यूंके मैं अपनी खातिर और अपने बंदा दाओद की खातिर इस शहर की हमायत करूंगा, ताके इसे बचा लूँ, सो उसी रात को खुदावन के फरिश्टा ने, निकल कर अस्वर की लशकरगा में, एक लाक पच् हजार आदमी मार डाले, और सुब को जब लोग सवेरे उठे, तो देखा के वो सब मरे पड़े हैं, तब शाह असूर सख्रेब वहां से चला गया, और लोट कर नैनमा में रहने लगा, और जब वो अपने देवता नस्रूक के मंदर में पूजा कर रहा था, तो अदर तिलि हजार से कतल किया, और एरारात की सरजमीन को भाग गये और उसका बेटा असर हदून उसकी जगहा बादशा हुआ।